लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
राम का दूत, उसे आने दिया जाए।
जो आज्ञा लंकेश्वर।
जय श्री राम।
कहो दूत, क्या प्रस्ताव भेजा तुम्हारे राम ने?
पहले शांति प्रस्ताव रखूं या अपना नाम बताऊं लंकेश्वर?
कुछ भी कहने से पहले अपना परिचय दो।
मैं तुम्हारे मित्र का पुत्र हूं लंकेश्वर, और श्री राम के चरणों का सेवक हूं। युद्ध को टालने के लिए शांति प्रस्ताव लेकर श्री राम ने मुझे यहां भेजा है।
पहले तुम हमारे उस मित्र का नाम बताओ जिसके पुत्र होने की तुम घोषणा कर रहे हो।
किष्किंधापति वानर राज बाली, जिन्होंने तुम्हें कांख में दबाकर मित्रता करने पर विवश कर दिया था, और उसके पश्चात बाली के भय से किष्किंधा की ओर एक बार भी तुमने नहीं देखा।
बाली के पुत्र, पहले अपना नाम बता।
मेरा नाम अंगद है। वानर सेना का सबसे छोटा सैनिक हूं, और छोटा होते हुए भी कितना बड़ा हूं यह तुम अपने सैनिकों से पूछ सकते हो रावण।
अंगद, बड़ी बड़ी बातें करके हमारे रोष को ना जगा। यदि शांति का प्रस्ताव लेकर आया है तो शांति से बात कर।
जो आज्ञा लंकेश्वर, मैं श्री राम का दूत आपकी भलाई की बातें कहने आया हूं। कृपा करके मेरी बात शांतिपूर्वक सुनिए।
कहो, क्या कहना चाहते हो?
लंकेश्वर, आप महान ऋषि पुलत्स्य के पौत्र तथा ऋषि विश्रवा की श्रेष्ठ संतान हैं। आपने शिवजी तथा ब्रह्मा दोनों की ही कृपा प्राप्त की है। आप जैसा वरदानी राक्षस संसार में दूसरा कोई नहीं है।
सत्य वचन कहकर तुमने हमें प्रसन्न कर लिया है अंगद। कहो,
आपने पृथ्वी के समस्त नरेशों तथा लोकपालों को अपने वश में कर लिया है। स्वर्ग लोक से लेकर पाताल लोक तक आपका यश फैल चुका है।
तुम हमारी विशेषताओं और हमारी कीर्ति से अच्छी तरह परिचित हो। हम तुम्हारी बात ध्यान से सुन रहे हैं, आगे कहो।
इतना महान होने के बाद भी आपसे एक भूल हो गई है लंकेश्वर। सच पूछा जाए तो भूल किससे नहीं होती। चंद्रमा भी अपने उज्जवल मुख पर कलंक लगाए बैठा है।
हमसे कौन सी भूल हुई है, बताओ अंगद।
ये तो आप अपने मन से ही पूछ सकते हैं लंकेश्वर। सत्ता मिल जाने पर अभिमान का होना स्वाभाविक है। जब आपने पृथ्वी के समस्त राजाओं को अपने वश में कर लिया तो अभिमान तो अवश्य ही होगा।
तुम सत्य कह रहे हो अंगद।
और अभिमान के इसी मोह में आप एक भयानक भूल कर बैठे हैं लंकेश्वर।
कैसी भूल?
जगजननी सीता माता का हरण करने की भूल। ये एक ऐसी भूल है जिसका परिणाम भयानक हो सकता है लंकेश्वर।
सीता का हरण करके हमने कोई भूल नहीं की, अपितु राम को उसके अपराध का दंड दिया है।
श्री राम कभी अपराध कर सकते हैं? यह तो कोई मूर्ख भी नहीं सोच सकता लंकेश्वर। सत्य तो यह है कि मोह ने आपकी बुद्धि हर ली है और इसी बुद्धिहीनता के कारण आपने सीता मैया का अपहरण किया है।
बस बस, हम सीता के विषय में कुछ भी नहीं सुनना चाहते। अपने शांति प्रस्ताव की बात करो। क्या तुम्हारा राम लंकेश्वर के गौरव का सम्मान करते हुए युद्ध से बचना चाहता है? क्या वह वानर सेना सहित लंका से लौट जाना चाहता है? यदि वो ऐसा चाहता है तो हम उसे मुंह मांगा पुरस्कार देंगे।
श्री राम को किसी पुरस्कार की आवश्यकता नहीं है, उन्हें तो बस एक ही आकांक्षा है।
क्या चाहता है तुम्हारा राम?
श्री राम चाहते हैं कि आप दांतों में तिनका दबाकर माता जानकी को उनके पास ले चलें और उनसे कहें कि प्रभु मेरा अपराध क्षमा कर दीजिए, मैं देवी सीता आपको लौटा रहा हूं।
अपना मुंह बंद कर धूर्त, तू हमारी प्रसन्नता करते करते हमारा अपमान करने पर उतर आया है।
मैं सत्य कह रहा हूं लंकेश्वर, यदि आपने ऐसा किया तो श्री राम आपको अवश्य क्षमा कर देंगे और आप निर्भय होकर लंका पर शासन कर सकेंगे।
बस, बहुत हो गया तेरा प्रलाप। क्या यही शांति प्रस्ताव लेकर आया था तू?
पिताश्री, ये शांति का प्रस्ताव नहीं, ये हमारे क्रोध को भड़काने का प्रयास है। इस मूर्ख वाचाल वानर को दंडित करना ही होगा।
नहीं नहीं मेघनाथ, एक दूत को दंडित करने की बात ना करो। तुम्हारे पिता लंकेश्वर एक ज्ञानी नीतिवान पंडित हैं, वे ऐसा कदापि नहीं करेंगे।
हम तुझे दंडित नहीं करेंगे यदि तू सच्चा और शांति प्रस्ताव हमारे सामने रखे। तू जिस राम का दूत बनकर आया है वो राम स्त्री वियोग में बलहीन हो रहा है और उसका भाई लक्ष्मण अपने भाई के दुख से दुखी है। उसका शांति प्रस्ताव एक ही हो सकता है कि वो hanuman और तेरे उत्पातों के लिए क्षमा मांगकर वानर सेना सहित लंका से लौट जाए।
तुझ जैसे अपराधी को क्षमा की बात करते लाज नहीं आती लंकेश्वर? क्या मिथिला के स्वयंवर में तूने श्री राम का बल नहीं देखा, जहां तुझ जैसा बलशाली राक्षस धनुष उठाने में असमर्थ होकर खिसिया कर लौट आया था? उन्हीं श्री राम को तू बलहीन कह रहा है। यदि मेरी बात मानकर तूने सीता माता को श्री राम को समर्पित ना किया तो सत्य कहता हूं, शिव और ब्रह्मा भी तुझे श्री राम के हाथों मरने से नहीं बचा पाएंगे।
अब तू हमारे हाथों जीवित बच नहीं पाएगा अंगद। सैनिकों,
ठहरो, ये दूत बनकर आया है, इसे खड़क से मारना उचित नहीं। इसके पैर पकड़कर पृथ्वी पर पछाड़ दो।
दुष्ट रावण, तू मेरा बल देखना चाहता है? मैं अपने एक पग प्रहार से तेरी इस लंका में भूकंप ला सकता हूं। विश्वास ना हो तो ये देख। जय श्री राम। अपने स्वामी श्री राम की शपथ रावण, जिस पैर को पकड़कर तूने मुझे पछाड़ने की बात कही है, मैंने अपना वही पैर तेरी इस राज्यसभा में मान पर्वत के समान अटल कर दिया है। यदि तुम में से कोई भी बलवान मेरे इस पैर को हटा देगा तो शपथ पूर्वक कहता हूं कि श्री राम लंका से बिना युद्ध किए लौट जाएंगे।
देख क्या रहे हो राक्षस वीरों, इस दुष्ट वानर के पैरों को पकड़कर पछाड़ दो।
जय श्री राम, जय श्री राम।
तू कितना ही बलवान क्यों ना हो वानर, परंतु इंद्र को जीतने वाला ये मेघनाद, इंद्रजीत मेघनाद तुझे पछाड़ कर ही रहेगा।
हमारे इन दोनों बाहुओं में 20 बाहुओं का बल है अंगद। हम तुझे अभी पछाड़कर अपने राक्षस वीरों के अपमान का बदला लेंगे।
मूर्ख रावण, मेरे चरणों पे क्यों गिर रहा है? अरे गिरना है तो श्री राम के चरणों पे गिर, जिससे तेरा उद्धार होगा। लंकेश्वर, मैं तुझे अंतिम बार सावधान करता हूं कि सीता माता को आदर पूर्वक श्री राम को लौटा दे, अन्यथा इसका परिणाम सारी राक्षस जाति को भुगतना होगा।
जा, चला जा यहां से, हम पर शब्दों के प्रहार मत कर।
मैं श्री राम की वानर सेना का एक छोटा सा सैनिक हूं। तू सोच रावण, मुझसे भी शक्तिशाली वानरों के सामने तेरी क्या दुर्दशा होगी। मेरी बात मान ले रावण, श्री राम से युद्ध करने का विचार त्याग दे, अन्यथा तेरा सर्वनाश निश्चित है। तू नष्ट हो जाएगा रावण, तू नष्ट हो जाएगा। जय श्री राम।